भारत में बहुत से ऐसे लोग हैं जिनके पास काफी कम बज़ट है और वो कम बज़ट वाले इलेक्ट्रिक स्कूटर धून रहे हैं जिसमें उन्हें अधिक रेंज और शांदार फीचर्स भी मिले लेकिन बजाज और ओला जैसे इलेक्ट्रिक स्कूटर काफी महंगे आते हैं यही वजह है कि Yakuza नामक कमपनी ने गरीब के यह सबसे किफायती इलेक्रिक स्कूटर याकुज़ रूबी 48 वोल्स अलेक्रिक स्कूटर को लॉंच कर दिया है। खास बात तो यह है कि इसमें सिंगल चार्ज में 250 कम की रेंज और कई एडवांस फीचर्स मिलती हैं। चलिए इसके कीमट के बारे में जानते हैं। आपको बता दे कि यह हैं इलेक्ट्रिक स्कूटर भारतिय बजार में अलग-अलग वेरियंट में उपलब्ध हैं जिसमें अलग-अलग बैटरी पैक और रेंज देखने को मिल जाती है। बेस वेरियंट की बात करें तो इसमें लिथियम आयन बैटरी पैक का ऑप्शन मिल जाता है। वही एक बार फुल चार्ज होने पर 70-80 km की रेंज प्रदान करती है। वही टॉप वेरियंट में काफी बड़ी बैटरी पैक मिलती है जो फुल चार्ज होने पर 210-250 km की रेंज द सबसे बेस्ट होने वाली है। स्कूटर के बेस वेरियंट की कीमत बजार में लगभग 36,000 से 40,000 रुपे के बीच पड़ेगी जबकि टॉप वेडिंग की कीमत लगभग 71,000 ही होने वाली है। झाली है।